Hello friends, welcome back my YouTube channel technical Mustak. Friends, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यदि आपकी वीवो की Y71 मॉडल में यदि इसका power key अगर वर्क नहीं करता है तो हम इसको किस तरीके से रिपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, क्या आपको पता है कि हमारे इसमें power key वर्क करता कैसे है, हमारे मोबाइल को कैसे पता चलता है कि उसमें power key को दबाया गया है। तो दोस्तों, हम इसके बारे में कंप्लीट आपको बताने के साथ साथ आपको एक्सप्लेन भी करूंगा। तो दोस्तों, यहाँ वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों, बिना किसी तरीके से टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारे सामने वीवो का Y71 मॉडल, और इसमें देख सकते हैं जो ये वाला कनेक्टर है, यहाँ पर हमारा इसका वॉल्यूम की प्लस power key का यहाँ पर पत्ता कनेक्ट होता है। तो सबसे पहले आपको मैं बताना चाहूँगा जो इसके नीचे की तरफ जो दो पॉइंट है, ये है हमारे इसके power key के पॉइंट, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ power key. तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसके वेस को समझ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा जब हम power key को प्रेस करते हैं तो हमारा मोबाइल ऑन कैसे होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले देख सकते हैं ये हमारे इसके power key की सप्लाई है। power key की सप्लाई सबसे पहले यहाँ पर ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर एक डायोड दिखाई दे रहा होगा, इस वाले डायोड के अंदर आ जाती है, इस वाले डायोड में आती है। उसके बाद यहाँ पर हमारे इस वाले रजिस्टर के अंदर आती है, उसके बाद इस वाले पॉइंट पर जाती है और उसके बाद हमारे इस वाले डायोड के अंदर जाती है, उसके बाद वापस इस डायोड के इस वाले पॉइंट पर रहती हैं और उसके बाद दोस्तों ये हमारी सीधा हमारी पावर आईसी के अंदर यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर आ जाती है, ठीक है। इस तरीके से होता है हमारे इसमें power key का वेज। अब दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि power key वर्क कैसी करती है। देखो मैं आपको बताऊं, हमारा मोबाइल किस पर काम करता है, लॉजिक लो और लॉजिक हाई पर। मतलब मैं आपको एक उदाहरण के तौर पर यहाँ पर समझाना चाहूँगा। देखो ये है हमारे यहाँ पर, देखो ये एक यहाँ पर लगा है माना कि सीपीयू, ये लगा है इसका सीपीयू, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पर इसका एक वोल्टेज निकलता है, यहाँ पर माना कि यहाँ पर 1.8 का वोल्टेज आ रहा है, 1.8 का यहाँ पर वोल्टेज आ रहा है इस वाले पॉइंट पर। तो दोस्तों यहाँ पर देखो सीपीयू को इस तरीके से प्रोग्राम किया जाता है कि जब तक इस वाले पॉइंट पर 1.8 वोल्टेज आ रहा है तब तक आपको कुछ भी नहीं करना है। समझ में आया? मतलब इस तरीके से प्रोग्राम किया जाता है कि जैसे जब तक यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर 1.8 वोल्टेज आ रहा है तब तक कुछ नहीं करना है, और जैसे ही हम यहाँ पर इसके power key को दबाते हैं उसी तरीके से यहाँ पर अगर इसको माइनस के साथ, जो माइनस होता है उसके साथ अगर शॉर्ट कर देते हैं तो यहाँ पर ये वोल्टेज ज़ीरो हो जाता है, क्योंकि ये सारा वोल्टेज माइनस में होकर ग्राउंड हो जाता है, ग्राउंड में ग्राउंड हो जाता है, तो यहाँ पर वोल्टेज ज़ीरो हो जाता है। तो हमारे सीपीयू को इस तरीके से प्रोग्राम किया जाता है कि अगर यहाँ पर वोल्टेज ज़ीरो हो गया, मतलब लॉजिक लो हो गया, लॉजिक लो हो गया तो आपको अपने आपको मोबाइल को ऑन करना है। उसी तरीके से हमारे यहाँ पर इस पावर आईसी से कुछ वोल्टेज निकलता है हमारे इस वाले डायोड पर, ठीक है। यहाँ पर इस वाले डायोड के इस वाले पॉइंट पर आता है, उसके बाद इस डायोड के इस वाले पॉइंट पर जाता है और उसके बाद यहाँ पर कुछ वोल्टेज यहाँ पर रहता है। तो जैसे ही हम इसको यहाँ से ग-, power key को प्रेस करते हैं तो ये ग्राउंड के साथ शॉर्ट होता है। जैसे ही ग्राउंड के साथ शॉर्ट होता है तो जहाँ पर यहाँ पर जो वोल्टेज बन रहा था वो बिल्कुल शून्य हो जाता है, जीरो हो जाता है। तो फिर हमारे power key को ऐसा लगता है कि उसमें अब आ, क्योंकि हमारे power key को इस तरीके से प्रोग्राम किया गया है कि अगर यहाँ पर वोल्टेज जीरो हो जाता है तो उसको यहाँ पर मोबाइल को ऑन करना है। तो इसी तरीके से जैसे ही हम power key को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर वोल्टेज ज़ीरो हो जाता है और ये हमारा, अ, पावर आईसी मोबाइल को ऑन कर देती है, एक्टिव मोड में आ जाती है। ये सब सब कोडिंग बाइनरी कोड जो होते हैं, अ, मतलब प्रोग्राम किया जाता है सब कुछ इसमें, ठीक है। इस तरीके से इसमें power key वर्क करती है। I hope दोस्तों जो मैंने आपको बताया है, समझाया है, वो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।